और प्रोटेस्ट जहां भी हो रहा है वहां पे मैं यही कहना चाहूँगा कि आप ये देख के चलिएगा कि किसी भी पब्लिक को दिक्कत ना हो। जैसे रोड जाम वगैरह करने से कोई फायदा है नहीं, इससे बढ़िया कि आप गाड़ी कहीं साइड में लगा दीजिए जहाँ पे पब्लिक को कोई दिक्कत ना हो। हाय एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? होप सब ठीक होंगे। तो कल देर रात न्यूज़ आया कि ट्रांसपोर्ट यूनियन से बात हुआ है और अभी तक वो नियम लागू हुआ नहीं है, जो पाँच लाख का फाइन है और दस साल का सजा हिट एंड रन में, वो अभी लागू हुआ नहीं है। तो शायद लागू ना भी हो सके, क्योंकि सरकार को भी समझना चाहिए कि driver कहाँ से लाएंगे। या driver छोड़िए, अगर ऑनर को भी देना पड़ता है तो ऑनर पाँच लाख रुपया कहाँ से लाएंगे, सबके पास तो इतना पैसा है नहीं। तो इसलिए मुझे लगता है कि रूल सरकार सोच समझ के ही पास करेगी, अगर अभी तक पास नहीं हुआ है तो। नया नियम अभी लागू हुआ नहीं है, तो सरकार अभी कह रही है कि हम ट्रांसपोर्ट यूनियन से बात करने के बाद ही इस पे कुछ करेंगे, लागू करेंगे या नहीं भी करेंगे, जो भी हो। तो ट्रांसपोर्ट यूनियन से बात करने के बाद ही कुछ इस पे फैसला लिया जाएगा, जैसा कि कल न्यूज़ में देखा हमने। तो इस हिसाब से फिलहाल अभी सबको काम पे लौट जाना चाहिए, क्योंकि अभी तो हुआ नहीं है लागू नियम। तो सब अपने काम पे लौट जाइए और अपना काम करिए। मेरे हिसाब से यही बेहतर हल है, क्योंकि अभी तो लागू हुआ नहीं है। जब लागू अगर होता है तो फिर देखा जाएगा कि उस पर क्या करना चाहिए। और हाँ, प्रोटेस्ट करना कोई गलत बात नहीं है, प्रोटेस्ट आप लोग करिए, सब करता है। और जो यूनियन में है वो लोग तो हर जगह जाके कर सकते हैं, मतलब उनके पास तो इतने लोग हैं, मतलब इतने ग्रुप में है कि वो लोग जाके वहाँ पे कर सकते हैं प्रोटेस्ट। पर जो हम लोग जैसे टाइप है, जैसे कि हम लोग अकेले कहाँ ही जाएंगे, तो उसमें कोई दिक्कत नहीं है। आप अपना वीडियो बनाइए, Instagram, फेसबुक, यूट्यूब इस सब पे डालिए और बस छोड़ दीजिए अपना जो प्रक्रिया है। हाँ, ये जरूर देखिएगा कि हम जो चीज़ बोल रहे हैं वो कितना सच्चाई है, कितना गलत है, क्योंकि ये ना कि कुछ आक्रोश में आके गलत चीज़ बोल दी और वो फिर वायरल हो जाए, तो उसमें भी दिक्कत है। और प्रोटेस्ट जहाँ भी हो रहा है वहाँ पे मैं यही कहना चाहूँगा कि आप ये देख के चलिएगा कि किसी भी पब्लिक को दिक्कत ना हो। जैसे रोड जाम वगैरह करने से कोई फायदा है नहीं, इससे बढ़िया कि आप गाड़ी कहीं साइड में लगा दीजिए जहाँ पे पब्लिक को कोई दिक्कत ना हो, क्योंकि रोड पे बहुत तरीके के गाड़ी भी चलती है। और प्रोटेस्ट करिए आप लोग, तो मेरे ख्याल से तो अब नहीं करना चाहिए, क्योंकि सरकार तो बोल ही दी है कि अभी नियम लागू हुआ नहीं है, तो नहीं करना चाहिए अभी फ़िलहाल। आप लोग मत करिए और काम वगैरह पे वापस आ जाइए। और हाँ, प्रोटेस्ट अगर कहीं कर भी रहे हैं लोग तो इसमें ये चीज़ का ध्यान रखिएगा कि पब्लिक को परेशानी ना हो। जैसे कि बहुत जगह न्यूज़ में देखा गया कि गाड़ी जो है मेन बाईपास पे लगा दिया गया, तिरछा करके लगा दिया गया, तो वो चीज़ ना करें, क्योंकि रोड है, बाईपास है, पब्लिक के लिए भी है। उसमें क्या होगा कि फायर ब्रिगेड भी जाता है, एम्बुलेंस भी जाता है, तो किसी को परेशानी ना हो। इमरजेंसी कभी भी किसी के साथ आ सकता है। तो अगर मान लीजिए किसी के साथ इमरजेंसी आया, वो एम्बुलेंस में गया, रोड जाम हो गया, तो उसमें दिक्कत है। तो इसलिए कोशिश करिए कि वहाँ पे।